नमस्कार मैं राहुल भोट स्वागत करता हूँ आपका बॉलिवट स्पाय में दोस्तो शुशान भाई के जाने के बाद एक डिबेट जो है नेशनल डिबेट बन गई और वो डिबेट क्या थी वो थी नेपोटिजम कि नेपोटिजम जो इंडस्ट्री में है जिस तरीके से नेपोटिजम आगे बढ़ रहे हैं जिस तरीके से नेपोटिजम विदाव टैलेंट जो आगे बढ़ रहे हैं वो कही नखी गलत है और जनता एक एक करके बदला ले रही थी दोस्तो जनता एक एक करके जो है celebrities को unfollow कर रही है जनता अपना reaction दे रही है basically अपना उफान दिखा रही है कि देखो हम ने तुमको बनाया तो हम भी तुमको नीचे भी कर सकते हैं यहां पर जनता नहीं क्या किया दोस्तो काफी celebs को social media पे ट्रोल कर दिया उन्हें unfollow कर दिया उनके you know memes भी बनने लग गए और ऐसे में काफी celebs ने तो दोस्तो अपने instagram account में से जो comment section होता है वो बहुत private कर दिया twitter छोड़के से लगे कुछ celebrities अब आपको बताना चाहता हूँ आलिया भट की एक बात दोस्तो आर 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 आ रही है जो कि दोस्तो SS Rajamoli सहाब की फिल्म है यह फिल्म 2020 में आने वाली थी फिर उसके बाद अब 2021 में January में आने वाली थी लेकिन अब January में भी नहीं आएगी दोस्तो यह उससे भी पीछे शुफ्ट हो गई है इस फिल्म के अंदर नर सर्फ हमारे बॉलिवुट के अजिरेवगन सहाब है बलकि साउथ के दो बड़े स्टार है यानकी जूनियर NTR और प्लस राम चरंची और इसी में दोस्तो आल्या भट का भी नाम शामिल हो गया था कि आल्या भी शूटिंग करने वाली है अब दोस्तों जो भी नेपोडिजम और यह पूरा डिबेट चल रहा था इस दोरान जो है मैंने ही आपको ख़बर बताई थी कि जो ऐसे स्राजा मोली है उन्हें सोचल मीडिया पर मैसेज़े आ रहे है कि आल्या भट को मत लो आल्या भट यह वो पहुत सारे आल्या के अगेंस्ट हो गए थे शुषान सिंह राजपुत के चाहने वाले जो उन्हें दिल से सपोर्ट कर रहे थे और बीच में ख़बर भी आई थी कि आल्या भट ने छोड़ भी दी फिल्म करके इस चक्र में उसको निकाल दिया फिल्म से लेकिन दोस्तों अब आपको बताना चाहता हूँ बॉलिविड हंगामा की एक रिपोर्ट जहां पर क्लोस सोर्सिस की तब सुने बाते पता चलिया है कि यह आल्या इस इगरली वेटिंग की जैसी लॉक्डॉम खतम हो और वैसे ही मैं शूट शुरू करूं और यहां पर दोस्तों आपको बता दू तो आलेवट की तीन पिक्चर जो है वो प्रोडक्शन में जाने वाली है एक तो संजे लीला बंसाले के गंगु बाइक का ठेवाडी दूसरी उनके पिता जी की ही सड़क टू यानि महिश बट साब की और वहीं तीसरी जो है यह आर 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 सो गाइस आप लोगों का क्या रियक्शन इस बात पर कमें सेक्शन में मुझे जरूर बताएं और बने रही है चैनल के साथ मैं चलता हूं नमस्ते दोस्तों पास्ट में आपने बॉलीवट स्पाइक को धेर सारा प्यार दिया सम्मान दिया जिसके लिए मैं बहुत जादा धन्यवादी हूँ अब वक्त आया है एक नए चैनल को प्यार और सम्मान देने का यानिकी फूद स्पाइक को जहां पर आपको अलग-अलग अनोखी रेसिपीस तो मिलेंगी साथी साथ बॉलीवट के सेलिबिटीस क्या खाते हैं उनके डाइट प्लांस क्या है और तरह की अलग-अलग जानकारी मिलेगी तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है फूद स्पाइ का उसे सब्सक्राइब कीजिए लाइक एंड शेयर भी कीजिए जलता हूँ